ओके गाइस तो देखी है हमारे सामने objective question है तो हमारी जो approach रहेगी इसको solve करने के लिए वो objective ही रहेगी तो अब देखी है हमारे सामने question है four options हमारे सामने दिये हुए हैं तो हमसे क्या बोल रहा है कि 100 बल्ब में से 10 defective है और हमने क्या किया बैग में से हाट डाल करके हमने 5 बल् probability हमें calculate करनी है कि एक भी हमारा defective बल्ब नहीं है तो सबसे पहले देखिए हम निकाल देखे P probability of getting defective बल्ब तो यह हो जाए कि 1 by 10 क्यों हो जाएगा आपका कितना 9 by 10 अब हमें calculate करना है probability x is equal to 0 that means हमारा एक भी बल्ब क्या नहीं होना चाहिए defective नहीं होना चाहिए और कितने म में से होना चाहिए तो 5C 0 तो बल्ब defective होने की probability कितनी है 1 by 10 और एक भी हमारा defective नहीं है तो इस पर power क्या हो जाएगी 0 तो 9 by 10 पर जो power हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी 5 हो जाएगी तो यह सारा सब कुछ हमारा कितना आ जाएगा यह expression हमारा 1 आ जाएगा तो answer हो जाएग 9 by 10 to the power 5 तो 9 by 10 to the power 5 हमारा कौन सा C option हमारा correct हो जाएगा